Hello friends, welcome back. A very good morning to all of you. Today in this session I will talk about how to prepare Allahabad High Court RO ARO and UPPSC RO ARO exam simultaneously. बहुत से लोगों का ये मैसेज आ रहा है कि सर ये बताइए कि दोनों काम एक साथ कैसे करें, क्योंकि ALLAHABAD HIGH COURT की भी वैकेंसी आनी है और इधर आपका UPPSC का RO ARO भी लगा हुआ है, वो भी आपका आना है, तो किस तरह से करें। तो देखिए, अब जो है टाइम आपके पास कम बचा है। अगर यही क्वेश्चन आपका अगर आपने आज से दो महीना पहले पूछा होता, एक महीना पहले पूछा होता, तो उसके लिए जो एक है डिटेल्ड strategy, प्रॉपर प्लानिंग के साथ आप उसको एग्जीक्यूट कर सकते थे, क्योंकि आपके पास बहुत सारा टाइम था। अब नया साल शुरू हो चुका है, अब जो चीज़ आपके सामने खड़ी है, जो चीज़ आपको करनी है वो ये है कि आप ये देखिए कि ALLAHABAD HIGH COURT जो है उसमें आपका हिंदी जीएस रहता है, इसके अलावा जो कंप्यूटर इंग्लिश रहता है वो तो अलग चीज़ है, लेकिन जो जीएस और हिंदी है वही सेम चीज़ आपकी जो UPPSC का RO ARO है उसमें भी पूछी जाती है। यानी कि इस समय अगर आप जीएस और हिंदी को फोकस ज़्यादा करोगे तो आपको वो दोनों में मिलेगा। तो आपका चाहे ALLAHABAD HIGH COURT का एग्जाम पहले पड़ जाए, चाहे आपका UPPSC का RO ARO आपको ज़्यादा पहले एग्जाम देना पड़े, आप फायदे में रहोगे। इसके अलावा जो इंग्लिश है वो आपका UPPSC RO ARO में आएगा नहीं, कंप्यूटर आपका UPPSC RO ARO में आएगा नहीं प्री में, तो आपको उतना अभी उस पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इंग्लिश और जो आपका कंप्यूटर है इसको आप साथ में थोड़ा-थोड़ा एक एक घंटे, आधा आधा घंटे थोड़ा-थोड़ा अपने वीकनेस और स्ट्रॉन्ग पॉइंट के साथ देख सकते हो ALLAHABAD HIGH COURT के लिए। लेकिन जो जीएस और हिंदी है इस पर आप अपना पूरा फोकस इस समय करो, ठीक है, तो वो आपको फ़ायदा देगा। और जीएस में भी आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो Current affairs का सेक्शन है वो यार गलत मत करना, मतलब वो अगर आप गलत कर दोगे तो आप एकदम से लोगों से पीछे हो जाओगे, क्योंकि जो बाकी जो जीएस के पोर्शन है, चाहे वो हिस्ट्री आए, ज्योग्राफी आए या पॉलिटी आए, वो सब तो यार ऑलमोस्ट हर कोई ही सही करता है। सपोज आपसे एक क्वेश्चन गलत हो गया, अगले दो गलत हो गए, तो मोर और लेस उन्नीस बीस का रेशियो रहता है। लेकिन अगर आपने Current affairs गलत कर दिया और अगले ने चार के चार क्वेश्चन सही कर दिया तो वो आपसे चार नंबर तुरंत आगे हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको Current affairs गलत नहीं करना है। जो भी तीन चार महीने का पीछे का, जैसे कि अगर आप मान के चलें तो नवंबर और दिसंबर, जनवरी तो अभी स्टार्ट हुआ है, लेकिन नवंबर दिसंबर का एटलीस्ट एकदम याद कर डालिए, एकदम रट डालिए। अक्टूबर भी पढ़ना चाहिए आपको अच्छे से, बट सबसे पहले तो नवंबर एंड दिसंबर कर लीजिए, ताकि आपका एग्जाम अगर फरवरी में पड़ता है, फरवरी में क्या अगर आपका एग्जाम मार्च अप्रैल में पड़ता है तो एटलीस्ट आपका नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, ये आपके चार पाँच महीने जो हैं ये अच्छे से तैयार हों। तो Current affairs पे आ, मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा जो प्रिपरेशन strategy है कि कैसे किसके लिए क्या करें, वो सब मेरी प्लेलिस्ट में वीडियोज़ हैं, आप उसको एक बार जाकर देख लीजिए। I hope कि आपको आइडिया मिलेगा, आप बेहतर तरह से तैयारी कर पाएंगे अगर आप एक बार उनको देख लेंगे तो। और अब अगर UPPSC RO ARO की बात करें तो इसमें आपको मालूम है कि आपकी साठ नंबर की हिंदी और एक सौ चालीस नंबर का जीएस है। तो हिंदी को मैंने आपको, मैंने उसके लिए भी प्लेलिस्ट में वीडियोस ऑलरेडी UPPSC RO ARO के पड़े हुए हैं। अब आपके पास टाइम कम है, हिंदी में साठ नंबर आप जल्दी से जल्दी खींचिए, उसको पूरा तैयार करिए, अलग रखिए। इसके अलावा UPPSC RO ARO के लिए जो जीएस है एक सौ चालीस नंबर की, उसमें जो मेजर मेजर जो आपके सेक्शन है, जैसे आपका पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, Current affairs हो गया, इकॉनमी की जो करंट में चल रही है वो हो गया। तो ये सब जो चार पांच बड़े बड़े सेक्शन हैं इनको तो मतलब अभी से ध्यान दीजिए, इन पे पूरा फोकस आपका अभी होना चाहिए। आपकी मतलब हिस्ट्री एकदम तैयार होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जब एग्जाम की नोटिफिकेशन आ गई फिर जब एकदम से एक डेढ़ महीना बचा हुआ है तो आप हिस्ट्री अपनी कंप्लीट कर रहे हैं। तो हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, ये सब आपका अभी से तैयार होना चाहिए। इसके अलावा जो आपके छोटे छोटे सेक्शन है लाइक यूपी स्पेशल है, आपका एग्रीकल्चर है, आपका जनसंख्या नगरीकरण है, तो आपको ये सब सेक्शन जो हैं ये भी साइड बाई साइड तैयार करने हैं। कभी आधा घंटा एग्रीकल्चर देख लीजिए, मेन मेन चीज़ें कि कौन सा फसलों का रोग है, कौन सा इंपॉर्टेंट जो है मेजर और माइक्रो न्यूट्रिएंट है। इसके अलावा जैसे आपका यूपी स्पेशल है तो उसमें से रोज़ एक टॉपिक उठा लीजिए, कभी फॉरेस्ट उठा लीजिए यूपी के, कभी जो सॉइल है वो उठा लीजिए, कभी क्लाइमेट उठा लीजिए, कभी यहाँ की फिजिकल ज्योग्राफी है जो यूपी स्पेशल की वो उठा लीजिए। इस तरह से साइड बाई साइड ये जो छोटे छोटे टॉपिक हैं इनको भी आप देखते रहिए, सो that आप एकदम से मतलब नील ना हो जाएँ। इसके अलावा जो साइंस है, इन्वायरमेंट है, ये सबसे ईजी सेक्शन रहता है जीएस के, जीएस में अगर आप देखें तो इन्वायरमेंट और साइंस को अलग से दो तीन दिन चार दिन दे दीजिए और उसको पूरा एकदम याद करके अलग रख लीजिए, ताकि अगर कोई भी क्वेश्चन अगर इन्वायरमेंट और साइंस से आता है तो वो आपका एटलीस्ट गलत ना हो। वो एकदम आपके श्योर शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, क्वेश्चन होते हैं। और जो बंदे या बंदी जो ऐसे हैं, जो लोग जो साइंस बैकग्राउंड के हैं, सपोज इन्होंने बीएससी किया हुआ है, एमएससी किया हुआ है, या वो पीएचडी वीएचडी लाइन वाले हैं, तो उनको तो साइंस का एक भी क्वेश्चन गलत करना ही नहीं है। और अगर आप एनवायरनमेंट सही से अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आपका एनवायरनमेंट आपका ज्योग्राफी में भी हेल्प करेगा, ठीक है, आपका एग्रीकल्चर भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो ये सब चीज़ें इंटर रिलेटेड हैं, तब इन सब चीज़ों का आपको ध्यान देना है। इसके अलावा बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि अब 2021 आ गया है तो अब हमें जो पुरानी वाली जो जनसंख्या नगरीकरण है वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो नहीं आएगी वगैरह वगैरह, ये सब जो भी चल रहा है मार्केट में। देखिए ये जीएस, ये जीएस होता है, ठीक है। जीएस में देखिए Current affairs का क्या है, Current affairs आपकी साल भर से पुरानी नहीं पूछी जाएगी। UPSC में तो खैर दो तीन साल की भी पूछ लेता है, बट चलिए बाकी एग्जाम में आपकी पीसीएस हो गया, आरओ हो गया, इनमें एक साल से ज़्यादा पुरानी नहीं पूछी जाएगी। लेकिन जो जीएस है वो आपकी कभी भी पूछी जा सकती है। तो आपका जो जनसंख्या नगरीकरण का जो सेक्शन है, ऐसा नहीं है कि अगर आप 2021 की आ जाएगी तो 2011 की पूछी नहीं जाएगी, चांसेस कम होते हैं। ये है कि चलिए अब 2021 की आ गई है तो वही ज़्यादा पूछी जाएगी, लेकिन अगर एग्जामिनर सन की है या उसके माइंड में आ गया कि लाओ एक बार हम चेक कर लें, देख लें, तो वो पूछ देगा कि बताइए भैया यूपी की जो साक्षरता दर है वो कितनी थी, क्या थी, या सेक्स रेशियो पूछ लेगा, या इसी तरह से और पूछ लेगा कि जो फॉरेस्ट कवर है वो कितना था, या फिर पॉपुलेशन से रिगार्डिंग कुछ पूछ लेगा। ऐसा नहीं है कि पूछा नहीं जा सकता। तो आप लोग इस डाउट में ना रहिए और लगातार फोकस बनाए रखिए, कंसिस्टेंसी मेंटेन करे रहिए। फॉर्म आएगा, सब लोग जुटेंगे, जो अभी से जुटा रहेगा वही आगे जाकर के लीड बनाएगा, वही एज लेगा। तो I hope कि आपको थोड़ा सा आइडिया मिला होगा, इससे कुछ आपको हेल्प करेगा। और कोई अगर आपका डाउट हो प्रिपरेशन के रिगार्डिंग तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. जय हिंद, जय Bharat, have a good day ahead.